आदनी ये बुजर्गों, भायों बेहनों, नौजवान साथियों और प्यारे बच्चों, मैं आज इस 74 सतंतरता दिवस के पावन परवपर आप सभी को हार्दिक बधाई एवं शुब कामनाई देता हूँ. 73 साल पहले इसी शुब दिन पर हर भारतवासी ने आजादी की खुली हवा में सांस ली थी. इसलिए 15 अगस्त हमारे लिए बड़े गर्व और गर्व का दिन है. इसी दिन को देखने के लिए भारत मा के कितने ही सपुतों ने अपनी जान की कुर्वानी दी और असंखे स्वतंतरता सेनानियों ने विदेशियों के हाथों कस्ट और यातनाएं सही हैं. आईए, आज हम उनके ही जैसे देशभक्ती, देशप्रेम, साहस, वकर्तव निष्ठा और हर कीमत पर आजादी की रक्षा करने का प्रण लें. आप जानते हैं कि गत 18 जून को गलवान घाटी में देश की सीमा की रक्षा करते हुए हमारे 20 सैनिक शहीद हो गए. आज मैं उन वीरों को भी शर्दहंजली अर्पित करता हूँ और उनके परिवारों के प्रती करतग्यता वसंवेदना व्यक्त करता हूँ जिन्हों ने अपने बेटों को देश पर कुर्बान कर दिया. आईए आज हम देश के लिए जान न्युचावर करने वाले सभी ग्यात अग्यात शहीदों को शर्दह सुमन अर्पित करें. रास्ट कवी, रामधारी सिंग दिनकर ने शहीदों को शदहंजली देते वे कहा था, जिनकी चड़ती हुई जवानी, खोज रही अपनी कुर्बानी, जलन एक जिनकी अभीलाशा, मरन एक जिनका तोहार, नमन उने मेरा शतवार, नमन उने मेरा शतवार. आजधी की एक दिन कई माणों में एहम हैं, और सबसे एहम इसलिए हैं, कि आजधी के इस जशन को हम एक महमारी के दोर में मना रहे हैं. करोना ने हमारी आजादी में कई बंदिशें लगा दी है हम आजाद हैं कुछ बंदनों के साथ लेकिन इसके बावजूद ये वर्ष और ये आजादी की वर्षगांट विशेश है करोना ने हमारे मुह पर मास्क लगा दिया पर मारे हाथों को नहीं बांदा है करोना ने हमारी रफ्तार को जरूर रोका है पर हमारे होंसलों को नहीं रोक पाया है इस होंसले को बनाये रखने और इस माहमारी से निपटने में अपनी जान की परवार न करते हुए अने करोना वारियज ने मानवता की महान सिवा की है उनमें डॉक्टर्स नर्सेज वा अन्य चिखित सा स्टाफ समाज सेवक वा पुलिस कर्मी सफाई कर्मी आगनवाडी कार करता आदी शामिल हैं मैं इसने स्वार्थ सिवा के लिए उनका अभिनंदन करता हूँ दंडेवाद करता हूँ भायों बैनों इस बार के सुतंतरता दिवस से दस दिन पहले ही पांच अगस्त को अयोध्या में मर्यादा पुर्शोत्म भगवान शरी राम जी के मंदर का शिलनास मानिये प्रधान मंतरी शरी नेंदर मोदी जी के करकमलों से हुआ है इसे के साथ हमारा पांच सो सालों का इंतजार भी खतम हो गया हमारी शास्वस आस्था का प्रतीक ये मंदर आने वाली पेड़ियों को आस्था शरधा और सांस्क्रित उत्थान की प्रेरना देता रहेगा इससे ठीक एक साल पहले पांच अगस्त को ही प्रधान मतरी जी ने जम्मू कश्मीर से धारा तीन सो सत्तर वा पैतिस एक को हटा कर अखंड भारत की दिशा में ठोस कदम उठाया था भारत तीन सो सत्तर हटने से नकेवल कश्मीर आज़ाद हुआ बलके इस आज़ादी से देश भी गौरवानित हुआ है वहीं राम मंदर बनने से नकेवल राम लला टेंट तंबू और ताले से आज़ाद हो गए बलके पूरा देश अपनी आस्था के शिर्मौर अपने आदर्श भगवान शिरी राम से मिलने के लिए आज़ाद हो गया नई शिक्षा नीती आई इसमें शिक्षा को ही आज़ादी नहीं मिली बलके सोचने समझने और अपने तरीके से शिक्षा गरहन करने की आज़ादी मिल गई है नागरिकता धिनयम आया इसे केवल नागरिक होने की पैचानी नहीं मिली बलके अपने ही देश में अपने होकर प्राय होने की विवश्टा से भी आजादी मिली है साथ ही देश की सुरक्षा में भी नए आयाम जुड़े हैं नके वो लड़कियों को सेना में स्थाई कमिशन मिला अपितु देश की सिमाव पर दुश्मनों को करारा जवाब दिया गया 29 जुलाई को रास रक्षा के लिए पांच राफेल विमान हमारे हां अंबाला एर बोस पहुंचे जो अति आधुनिक तकनीक के हथियारों से लेस हैं मुझे इस बात का गर्व है कि हर्याना वासियों ने भी देश के स्वद्धंतरता अंदोलन में अग्रणी भूमिका निभाई है सन 1857 की स्क्रांती तो अंबाला 56 से ही शुरू हुई थी हर्याना के वीरों ने देश की सिमाओं की सुरक्षा में भी बड़े बलिदान दिये हैं हमें गर्व है कि आज देश की सेना में हर दस्वा सैनिक हर्याना से है हमारे सैनिकों ने 1962, 1965, 1971 के विदेशी आकर्वनों वह अपरेशन कारगल युद्ध के दोरान वीरता की नई मिसाल पेश की है हमारा प्रम करतव है कि हम मात्र भूमी के लिए जान नचावर करने वाले शहीदों के परिवारों वह उनके आशितों की देखवाल करें इसलिए हर्याना सरकार सुतंतरता सेनानियों वह उनकी विद्धवाओं को 25,000 रुपे मासिक पेंशन देती है हमने युद्ध में शहीद सेनिक परिवार के लिए अनुगरा राशी बढ़ा कर 50,000,000 रुपे कर दी है विर्गती को प्राप्थ होने वाले हर्याना के शहीदों के 320 आश्रितों को सरकारी नोकरियां दी है प्रिय प्रदेश वासियो आज मेरा सुतंतरता देवस की अवसर पर दोजारोंण का ये छटा अवसर है पिछले साड़े पांच वर्ष में हमारी कारे करने की प्रेणा का एक ही केंदर बिंदू रहा है कि कैसे अपने समय का एक एक खण प्रदेश की जनता की सेवा में लगाया जाए हमारी सरकार एक स्पस्ट लक्ष को लेकर आगे बढ़ रही है वह विशह है विवस्था परिवर्तन का जिन कामों के बारे में पहले लोग कहा करते थे कि ये तो नहीं हो सकता या ये तो ऐसा ही चलेगा हमने उस विवस्था और मान सकता दोनों पर चोट करते हुए उसे बदलने का बीड़ा उठाया है राजनितिक आजादी तो हमें साल 1947 में ही मिल गई थी लेकिन साथ दशकों में भी सरकारे परशासनिक जगरनों से निजात नहीं दिला पाई जब इन रूडिवादी विवस्थाओं पर बदलाव की सोच के साथ हमने चोट की उनकी कमियों को रिखांकित कर बदलने का निश्य किया तो यह था स्थेतिवादी लोग उसे घुटाले की संख्या देने लगे समस्या को हमने समझा उसे बदलने के लिए कदम हमने उठाए बिचोलियों को हमने ग्रफटर कराया तो यह घुटाला कैसे हो गया जब हमने ही कमी को पगड़ा है और हम ही उसे दुरस्त कर रहे हैं तो फिर इसे तो बुन्यादी सुधार की संगया दी जानी चाहिए न के घोटा लेकिए आपने पिछले कारेकाल से ही हमने विवस्ता परिवर्तन कर सुशाशन परदान करने के लिए इगवर्नेस के जरीए गुड़ गवर्नेस का रास्ता और बिष्टाचार के प्रती जीरो टॉलरेंस की नीती अपनाई है इसके लिए अधिकतम सरकारी योजनाओं और सेवाओं को ऑनलाइन किया हमने साल दोजार चौदा में कारे भार समालने के बाद एक दिड़ निश्चे किया था कि चाए कुछ भी हो जाए सरकारी नोक्रियां तो मेरिट के अधार पर ही पारदर्शी तरीके से मिलेंगी बहुत से लोगों ने इस पर स्वाल उठाए इसकी सफलता पर संदे किया लेकिन हमने इस प्रण को पुरा करके दिखाया है और सतर हजार से अधिक नोक्रियां मेरिट के अधार पर दी हैं ये वो असंबव से दिखने वाले कारे हैं जिनको पूरा करने का न सिर्फ हमने प्रण लिया हुआ है बलके हम लगातार उसी दिशा में आगे बढ़ रहे हैं भविश्य में हमारा लक्ष ऐसी विवस्था बनाना है जिसमें लोगों को सरकारी योजनाओं कारे करमों का लाब लेने के लिए कारेले में न जाना पड़े बलके सरकार स्वेम उनके घर जाकर लाब प्रण करे इसके लिए हर परिवार का पैचान पत्र बनाकर सरकार की सब सेवाओं और योजनाओं को उससे जुड़ा जा रहा है हम इस मास के अंतर तक बीस लाख परिवारों को उनके घर में जाकर के पैचान पत्र दे देंगे प्रेव प्रदेश वासियो घरियाना क्रिशी प्रण राज्य है इसलिए क्रिशी क्षेतर का विकास हमारी पहली प्रात्मिक्ता है देश के किसानों के कंदों पर देश को खिलाने और देश की भूख मिटाने का भार है पर उनकी तकलिफों को दूर करने के जिवारी कभी किसी नहीं समझी हम 2022 तक किसानों की आए दो गुना करने के लिए प्तिबद्ध हैं इस दिशा में हाल ही में किंदर सकार ने जो तीन एतिहासिक कदम उठाए हैं इस से 74 साल के बाद ये आजादी किसानों के लिए भी आजादी होगी इनमें आवशक सेवा वस्तुव दिनियम में संशोधन से बढ़नारन सुविधाओं को बढ़ावा देकर उपज की ब्रवादी को रोका जायागा इसी प्रकार क्रिशी उपज वानिज्य वेपार अध्यादेश और मूल्य आश्वासन पर किसान समझ होता और किसी से वा ध्यादेश से किसान अपनी पसंद की मंडी वज़ाрь में फसल बेचने और कन्ट्रेक्ट फार्मिंग करने में सक्षम हो गया है किसान जिसे चाहे फसल बेच सकता है वो ये उसने हैं तो बेचेगा भी वही और बहुतर दाम में बेचेगा मैं इन सभी कदमों का स्वागत करता हूँ इसी दिशा में हमने हरियाना में क्रिशिको जोखम्मुक्त तथा उपज की विक्री को सरल बनाने के लिए मेरी फसल मेरा बेवरा पॉर्टल शुरू किया है कोविड उन्निस महमारी के दोरान इस पॉर्टल के माध्यम से हमने रवी की फसलों के दाने दाने की खरीद की है किसान की फसलों के दाम सीधे उनके खाते में पहुचाए है किसान की उपज का सहरक्षत मूले देने के लिए भावांतर भरपाई योजना में उन्निस सबजियां और फल शामिल किये है पशू पालन को बढ़ावा देने के लिए किसान क्रेडिट कार्ड की तरज पर पशू धन क्रेडिट कार्ड जारी किये जा रहे हैं आप जानते हैं कि खेती के लिए पानी पहली जरूरत है लेकिन हमारा दाई तो है कि हम कम से कम पानी का उपयोग करें ताके ये आने वाली पेड़ियों के लिए भी बचा रहे इसलिए हमने धान का रगवा कम करने और कम पानी से उगने वाली फसलों को बढ़ावा देने के लिए मेरा पानी मेरी विरासत योजना शुरू की है इसके तहट किसानों को साथ हजार रुपए प्रती एकड़ की वित्यस हैता दी जाएगी कोई कुछ भी कहता रहे अलग अलग हिसाब से इसे धान बंदी का नाम दे कर चाहे राजनिती करता रहे लेकन हमने ये संकल्प किसानों और उनकी आने वाले पिडियों के भविश्य को बचाने के लिए लिया है हम इसे उनकी सहमती से ही पूरा भी करेंगे हमने सिचाई के लिए भी अनेक मैतवक अंक्षी योजनाय बनाई है अब तक देश कृशी प्रधान तो था लेकिन किसान प्रधान नहीं था अब किसान प्रधान भी होगा और उसका सम्मान भी होगा साथियो एक दूसरा वर्ग भी है जो उतना ही हताश, निराश और प्रेशन था जिसके लिए आजादी ना तो कभी आई और ना कभी उसने दी गई वो वर्ग है करमचारी वर्ग ये वर्षगांट उनके लिए भी आजादी लेकर आई है रोजगार की दिशा में हमने युवाओं को योगता के अधार पर पारदर्शी डंग से लगबग 75,000 नौक्रियां दी है हमारे युवाओं अब नौकरियों के लिए सिफार्शें तलासते नहीं फिरते बलके प्रत्योगी परिक्षाओं की तैयारी में कड़ी मेहनत करते हैं इसी का परिणाम है कि आईएस परिक्षाओं तक में उन्होंने अपनी प्रतिवा से प्रदेश का नाम रोशन किया है इस साल इसके परिणामों में प्रदेश के 25 युवाओं सफल रहे हैं यही नहीं हरियना के ही प्रदीप मलिक ने पहला और हमाशु जैन ने चौथा स्थान प्राप किया है मैं इन सब 25 युवाओं और उनके परिजनों को हार दिक बदाई देता हूँ रोजगार प्राप करने से पहले तक तो बेबस थे हमने उन्हें अजादी दी पर्ची खर्ची के दोरा नोकरी पाने से अजादी अपनी युगता के दम पर आगे बढ़ने और स्वाविमान से काम करने की आजादी अपनी पहली पसंद की जगा जाने और वहां काम करने की आजादी अर्थाथ आउनलाइन ट्रांस्टर पॉलिसी पूर्व में करमचारियों को कठपुतली बनाकर वेवार किया करते थे प्रंतु अब इमांदर करमचारी आजादी की सांस ले रहे हैं त्रिशिक खेतर के साथ साथ उद्योग भी हमारी अर्फवस्था का अधार है रोजगा सरजन में भी उद्योगों की एहम भूमिका होती है इसलिए हमने प्रदेश का संतुलित आउद्योगे के विकास सुनिशित करने के लिए उद्यम परुत्सान नीती लागू की जिसके बड़े अच्छे प्रिणाम आए है अब हम नई उद्यम परुत्सान नीती दोजार बीस तैयार कर रहे है हम कोविड नाइंटीन महामारी के दोर में प्रदान मंत्री जी के वोकल फॉर लोकल नारे को आधार बनाकर आत्म निर्वरता की और कदम बढ़ा रहे है प्रदेश को उत्पादन का हब बनाने के लिए बहुरास्टे कमपनियां हर्याना में अपना कारोबार बढ़ा रही है हमने सुक्ष्म लगू और मध्यम उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए भी राज्या में अलग से MSME का गठन किया है क्योंकि MSME नकेवल अर्थ विवस्था को मजबूत अधार देते हैं बलकि युवाओं को रोजगार के अफसर भी प्रादान करते हैं नीजी खेतर में हर्याना के युवाओं को 75% हिस्सेदारी देने की विवस्था बनाई गई है अब हम प्रदेश के युवाओं को प्राइवेट सेक्टर के हाथ मिलकर रोजगार प्रदान कर रहे हैं रोजगार समंदी जानकरी देने के लिए रोजगार पोर्टल और कॉल सेंटर भी बनाया गया है साथियो आधी आबादी को उनके हिस्से की संपूर्ण ताकत देने की शुरुवात भी हम कर चुके हैं हरियना सरकार ने समाज की आधी आबादी यानि मैलाओं को सशक्त करने और संपूर्ण ताकत देने की दिशा में कई एतियासिक कदम उठाए हैं ताकि उन्हें सही मायने में बराबरी का हक हासिल हो सके पंचायतों में मेलाओं के लिए 50 फिसदी भागीदारी के विस्था सशक्तिकर्ण की दिशा में एक बहुत बड़ा कदम है मेरिट सिस्टम के लागू होने के बाद से सरकारी नोकरियों में लगातार मेलाओं की हिसेदारी बढ़ रही है हमारी सरकार बनने के बाद से हमने ना सिर्फ लिंगा नुपात को सुधार कर एक हजार के मकाबले 923 तक पहुचाया बलके मैलाओं के लिए सबसे ज़्यादा कॉलेजों की विवस्ता की है परदेश में 66 नए कॉलेज खोले गए हैं जिन में 42 लड़कियों के हैं मैलाओं को शिक्षा प्राप्त करने के लिए आने जाने की समस्या और कॉलेज की दूरी सबसे बड़ी बाधा रही है जिसे जल्द ही दूर करने का प्रयास किया जा रहा है फ्री सेनिटरी नेपकिन बाटने की जो विवस्ता शुरू हुई है ये मैलाओं को स्वस्त और शशक्त बनाने में कारगर होगी ऐसा मेरा विश्वास है महिला सुरक्षा को गंभीरता से लेते हुए हमने राज्ये में 31 महिला पुलिस थाने खोले है वर्ष 2014 में जब हमारी सरकार सत्ता में आई तो पुलिस बल में बेटियों की संख्या मात्र तीन प्रशद थी जिसे हमने 10 प्रशद कर दिया है अब वारा लक्ष इसे 15 प्रशद करने का है हमारी सरकार आधी अबादी को उसकी जन संक्या के नुपात में पूरी ताकत देना चाहती है प्रदेश वासियो प्रदेश के विकास में तेजी लाने के लिए सड़क रेल और मेट्रो सिवा के साथ साथ हवाई सिवा के विस्तार पर भी विशेश ध्यान दिया जा रहा है प्रदेश में राष्टिय राजमार्ग के साथ साथ प्रधानमत्ती ग्रामसडग योजना, मंड्री मार्ग योजना, मुख्य मंत्री खेट सडग मार्ग योजना के परिणाम सरूप सड़कों का सुद्धिड जाल फेला है बाई और बेनों वर्थ मान समय में बिजली भी विकास की पहली जरूरत है हमने बिजली इंफ्रास्रक्टर को मजबूत किया है और लाइन लास घटा कर 17.27 प्रिशद तक ले आये हैं इससे बिजली वित्रन निगम लाब में चल रहे हैं हमने महरागाओं, जगमगाओं, योजना के तहट 24 घटी विजली देने का काम 10 जिलों में पूरा कर दिया है इन जिलों सहित राजय के अभी तक 4638 गाओं में 24 घटे विजली दी जा रही है और आज से 4838 गाओं में दी जाएगी उलेकर ये बात ये है कि हमने पिछले पांच वर्शों में बिजली की दरें बढ़ने की बजाए कम की है शिक्षा के क्षेतर में भी हमने बच्चों के लिए 3000 प्लेवे स्कूल खोलने का ने ने लिया है जिन में 1000 स्कूल इसी साल खोलने की परक्रिया जारी है हम राज्या में 82 नए संस्कृती मडल स्कूल भी खोलने जा रहे हैं COVID-19 महामारी जैसी स्थेतियों से निवटने के लिए आउनलाइन शिक्षा को बढ़ावा दिया जा रहा है हम नई शिक्षा नीती 2020 के प्रावधानों को प्रदेश में पूरी तरह लागू करने के लिए क्रत संकल्प है यह नीती देश को नई शक्ति पदान करने में प्रिवर्तन कारी कदम साबित होने जा रही है प्रिव प्रदेश वासियों सरकार की नई खेल नीती और खिलाडियों को लगाता दिये जा रहे प्रोसान के कारण हर्याना के खिलाडियों ने अंतरास्टिय प्रित्योगताओं में पद्कों की जड़ी लगा कर देश का नाम रोशन किया है हम सभी खिलों के लिए संसाधनों और सुईधाओं को विक्सित करने पर जोर दे रहे हैं हमें गर्व है कि इस बार का खिलो इंडिया दोजार एकीस प्रित्योगता की मेजबानी करने का आउसर हर्याना को मिला है देश वर से लगभग 15,000 खिलाड़ी इन खिलों में भाग लेंगे भायो बेनो इसके साथ ही प्रदेश में स्वास सिवाओं को बहतर बनाने के लिए भी विशेश कदम उठाए गए है हमने कोविड 19 महामारी से निपटने के लिए प्रियाप्त कोविड हस्पताल टेस्टिंग लैब आईसोलेशन वार्ड प्लाजमा बेंक वा चिकित सावप करनों के विश्था की है इसी का प्रदेश में कोविड के 83 प्रतिशत से अधिक मरीज ठीक हो चुके हैं हमने सम्मरीजों की जान बचाने की भरसक कोशिश की फिर भी कुछ जाने चली गई इसका मुझे बड़ा दुख है ग्राम विकास की दिशा में एत्यासिक कदम उठाते हुए हमने गाउं को लाल डुरा मुक्त करने का काम शुरू किया हुआ है और दो अक्तुबर तक 242 गाउं को लाल डुरा मुक्त कर भी दिया जाएगा लोगों को संपतियों वा जमीनों के लेंदन में दोखा धड़ी से बचाने के लिए संपतियों और भूरिकार्ड का ब्यवरा ऑनलाइन किया जा रहा है इसके लिए वेब हेलरिस पोर्टल पर 127 तैसीलों और उप तैसीलों के ब्यवरा डला जा चुका है भायों बैनों हमने हर वेक्ति के लिए शिक्षा, स्वास्त, सुरक्षा, स्वावलंबन वह स्वाविमान सुनिशित करने की दिशा में अनेक योजनाय चलाई होई है ठीक उसी तरह असंबल से दिखने वाले कारे जैसे रिश्ट्रियों में ब्रस्टाचार को बंद करना पार दर्शिता के लिए सक्त कदम उठाना बी-पेल परिवारों के राशन व्यवस्था में ठगी को बंद करना हरιαना के हजारों गाउं को लाल डोरे से मुक्त करना मुक्यमंत्री प्रवार समर्द्धी योजना के तहत छे लाग से ज्यादा परिवारों को सीधी सायता पहुचाना और हर हर्यनवासी का परिवार पैचान पत्र बनाकर उसे सामाजिक सुरक्षा के दारे में लाना सभी कारे सुनिश्चित किये गए हैं मुख्य मंत्री विवाश शेगुन योजना, अम्बेड कर मिधावी छात्र योजना, अन्तियोदे योजना, आदी द्वारा गरीब परिवारों को लाब दिये जा रहे हैं इस स्वर्ष हमने सुशाशन का संकल्प या था, ये संकल्प किसी एक के लिए नहीं है, बलके सभी के लिए है और हम उसे पूरा करेंगे, आप उसे महसूस करेंगे जन्जीरें के बल गुलामी की या अंग्रेजों की नहीं थी, बलके एक मानसिक्ता की भी थी, जिसने देश को आगे नहीं बढ़ने दिया सत्ता को सुशाशन का जरिया बना कर रखा, और कभी जन्ता की सेवा का ख्याल ने रखा हमें उस मानसिक्ता से भी देश को आजाद करना है, हम सुशाशन सब्दों से, कागजों से और बातों से नहीं लाएंगे बलके सुशाशन समाज से, संकल्प से, और सभी के साथ से लाएंगे, और सभी के लिए लाएंगे इस एत्यासिक दिवस पर जब हम अपना सुतंतरता दिवस मना रहे हैं तो आईए रास्ट की एक्ता और अखंडता को बनाए रखने तथा देश के नव निर्वान के लिए मिलकर काम करने की शपत लें इस पावन असर पर मैं एक बार फिर से भारत के सुतंतरता संगराम के शहीदों को शदानजली अर्पित करता हूँ और हरियाना के करमठ लोगों के उज्वल भविशे की कामना करता हूँ जै हिन जै हरियाना